Hello friends, technical human boss में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस Video में मैं आपको अपना Laptop दिखाने वाला हूँ। वो Laptop जो कि आप स्क्रीन कास्टिंग करके आप अपने मोबाइल में जो Video देखते होंगे, अपने Laptop में जिस Laptop की Video देखते होंगे उसकी Condition क्या है और वो किस टाइप की Condition में आपको वीडियोस प्रोवाइड करता है, उसी Laptop के बारे में आपको दिखाने वाला हूँ इस Video में। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि आपको कि ये Laptop जो मैंने लिया था, ये लिया था मैंने साढ़े तीन हज़ार रुपये का। इसमें बहुत कुछ ख़राबी थी, वो मैंने आ, सही भी कराई थी। उसके बारे में मैं बताता हूँ क्या क्या इसमें ख़राबी थी। तो सबसे पहले मैं बता दूँ इसमें सबसे पहली ख़राबी क्या थी। इसका एक बटन काम नहीं कर रहा था, ई एस सी वाला जो बटन है वो काम नहीं कर रहा था, तो उसको भी मैंने डलवाया, ई एस सी वाले बटन को डलवाया। उसका ऊपर का जो बटन होता है वो सो पीस थोड़ा सा ख़राब कर रहा था, तो मैंने अलग से दूसरे Laptop का जो बटन होता है उसे लगवा के, ताकि पूरा कवर्ड रहे, अच्छी तरीके से वो दिखने लगे, इसका कोई इम्प्रेशन यहाँ पे ना पड़े। साइड में ये डीवीडी राइटर जो है इस ये भी ख़राब था, तो मुझे कुछ ज़्यादा नीड नहीं थी डीवीडी राइटर की, इसलिए मैंने डीवीडी राइटर को सही नहीं कराया। डीवीडी राइटर को कुछ ज़्यादा भी नहीं है, मुझ पर एक्सटर्नल जो डीवीडी राइटर है तो मैं डीवीडी राइटर का जो भी काम है मैं एक्सटर्नल डीवीडी राइटर से कर लेता हूँ। साइड में मैं दिखाना चाहता हूँ कि इसका जो फ़ैन था, फ़ैन में दिक्कत दिक्कत आई थी। अगर आपके भी Laptop में फ़ैन में दिक्कत आती है तो आप अपने नज़दीकी अपने जो भी रिपेयर करते हो Laptop में, तो उनसे जाके एक बार सर्विस ज़रूर करा दीजिए और इसमें ऑयल ज़रूर डलवा दीजिए। जब आप इसमें फ़ैन में ऑयल डलवा देते हैं तो ये अच्छी तरीके से वर्क करने लगता है। मेरे वाले में भी यही दिक्कत थी, फ़ैन सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा था और मैंने जब ऑयल डलवाया तो ये अच्छी तरीके से वर्क करने लगा था। इसमें बायोस उड़ गई थी, बायोस एक होता है इसमें कुछ, तो उस बायोस की वजह से ये ऑन नहीं हो रहा था। ऑन ना हो रहा था तो मैं मैं तो यही समझ रहा था ये बिल्कुल बेकार हो गया, लेकिन उसने बताया था कि आपको जल्दी जल्दी ये सही हो जाएगा, बायोस उड़ गई है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी बैटरी भी ख़राब हो गई थी, मैंने इसकी बैटरी भी पड़वाई थी। बैटरी मुझे मिली थी सात सौ रुपये की बैटरी मिली थी और अपना एक घंटा अच्छी तरीके से ये मतलब बैकअप दे देती है। एक घंटा भी बहुत है Laptop के लिए। एक घंटा बाद अपना चार्जिंग पे लगा लो, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, पहले इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी कि जब ऑन करते थे इसको तो बिना बिना बैटरी के ऑन ही नहीं होता था। इलेक्ट्रिसिटी से ऑन करो तो कभी-कभी लाइट चली आ रही है या फिर कभी-कभी हमें बाहर भी चलाना पड़ रहा है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। अब मैं इस Laptop को ऑन करके दिखाता हूँ कि इसकी एक और Condition क्या इसमें ख़राब थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मेरा यहाँ पे Laptop ऑन हो रहा है, देख सकते हैं आप। यहाँ पे आप ऊपर की साइड देख सकते हैं, ये ब्लैक कलर का जो सर्कल आ रहा है वो सर्कल मैं बताता हूँ कि ये सर्कल किस टाइप का है। ये इसमें ज़्यादा दबाव देने पे, मतलब ये आपके बैग में रखा हो या किसी चीज़ में रखा हो तो जब हम उसके ऊपर बैठ जाते हैं या फिर किसी भारी वज़न की वजह से इसकी जो स्क्रीन है वो दबाव में आ जाती है तो आपने बहुत सारे लैपटॉपों में भी देखा होगा, उसमें भी इस टाइप की स्क्रीन में ये ब्लैक कलर का जो आ जाता है मतलब स्क्रीन डैमेज हो जाती है, लेकिन सही तरीके से वर्क करती है। आपके लिए बिल्कुल अच्छी तरीके से Video तो बना के दे देता है, लेकिन मुझे कभी कभी दिक्कत होती है, दिखाई नहीं देता है। इसमें देख सकते हैं ब्लैक होल में, ब्लैक वाले में इसमें कुछ नहीं दिखता है, क्योंकि ये दबी हुई स्क्रीन है और यहाँ पे मतलब फ़िलहाल अभी अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क कर देता है, इसीलिए मैं अभी यहाँ पे बदलने नहीं चाहता हूँ। अभी फ़िलहाल आपके लिए Video ये बना के दे दे रहा है, यही बहुत है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे नीचे की साइड देख सकते हैं वाईफाई का एक बटन है, यहाँ पे डबल बार डबल टैप जब आप इसे करेंगे तो यहाँ पे ये ये ब्लू में यहाँ पे हो जाता है और आपका वाईफाई यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारे इसमें वाईफाई की एक और दिक्कत थी, तो वाईफाई का जो तार था इसमें थोड़ा सा दिक्कत था, धूल मिट्टी सी आ रही थी। जब मैंने इसको रिपेयर होते हुए देखा सामने तो इसमें बहुत सारी धूल थी और मतलब वो भी कह रहे थे कि अगर आप इसमें छः महीने बाद इसका जो सर्विस है वो करा लीजिए तो बेटर रहेगा। कोई भी अगर Laptop अगर आपका नहीं चल रहा है तो उसकी सर्विस ज़रूर कराएँ। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं प्रॉपर्टीज़ दिखा देता हूँ। इसमें एक चीज़ की और प्रॉब्लम थी, वन जी बी रैम थी जो इसमें हैंगिंग करने की प्रॉब्लम कर रहा था। तो मैंने इसमें यहाँ पे आपको दिखा दूँ, मैंने ये वन जी बी और इसमें रैम बढ़वाई, दो जी बी यहाँ पे रैम हो गई, तो थोड़ा सा अच्छी तरीके से ये वर्क कर रहा है। क्योंकि कभी भी मैं कुछ भी एम एस वर्ड या एम एस एक्सेल कुछ भी गूगल क्रोम भी खोल रहा था पहले तो बहुत देर में खुल रहा था और हैंगिंग बहुत ज़्यादा हो रहा था। तो उस कंप्यूटर वाले ने बताया कि आप इसमें अगर दो जी बी रैम पड़वा लेंगे अच्छी तरीके से ये वर्क करेगा और सही तरीके से आप इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस Video में बस इतना ही। कैसा लगा ये Laptop आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये Video अच्छा लगा होगा। Video अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।